अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम ये खूबसूरत सा Neck Design बनाना सीखेंगे, जिसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आई थी। तो यहाँ पे मैं स्लैश का यूज़ करूँगी और साथ में मैंने ये कॉटन नेट ली है, इसकी जगह आप ऑर्गेन्जा का फैब्रिक भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, जिसके लिए मैं बना रही हूँ वो थोड़ी सी हेल्दी है। अगर आप नॉर्मल साइज़ में ये बनाना चाहते हैं तो उसका भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले मैंने ये बुकरम का जो पीस लिया है, इसके ऊपर हम बड़ा गला कट कर लेंगे। तो टोटल जो बुकरम की चौड़ाई है वो इलेवन एंड हाफ इंचेस पे है और इसकी जो टोटल लंबाई है वो हमने एट इंचेस ली है। अच्छा, यहाँ पर जो मैं जिस साइज़ का गला बनाने लगी हूँ उसके लिए मैंने इसकी चौड़ाई जो है वो फोर एंड हाफ इंचेस पे ली है। अगर आप ये नॉर्मल साइज़ का गला बनाना चाहते हैं तो आप इसकी चौड़ाई जो है वो फोर इंचेस लेंगे। और यहाँ पे मैं गले की लंबाई सेवन इंचेस लूँगी। अगर आप नॉर्मल साइज़ का ये गला बनाना चाहते हैं तो फिर आप सिक्स इंचेस या सिक्स एंड हाफ इंच पे भी ले सकते हैं। उसके बाद दोनों निशानों को उस तरह से मिला देंगे और सिंपल सा राउंड गला जिस तरह से हम बनाते हैं उस तरह से हम इसकी शेप दे देंगे। अब एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पे कटिंग का निशान लगा लेंगे और सिंपल गले की कटिंग कर लेंगे। अब हमने इस गले को इस तरह से कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लेना है और साइड से थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए बाकी एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे और इस कपड़े को इसके ऊपर फोल्ड करते हुए इस तरह से एक रफ सिलाई लगा लेंगे। अब हमने गले की फ्रंट वाली साइड लेनी है और जो सेंटर पे क्रीज बनी हुई है इसको मैं टेलर चौक की मदद से थोड़ा सा डार्क कर लूँगी, यानी अच्छे से हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। उसके बाद जो गला है उसको भी हम सेंटर से थोड़ा सा कट कर लेंगे और इस तरह से उल्टा करके गले के ऊपर रखते हुए पिंस के साथ उसको सेट कर लेंगे। अब सबसे पहले एक रफ सिलाई आपने सेंटर पे लगा लेनी है। उसके बाद जिस शेप में ये गला बना हुआ है उसी तरह से आपने इसके ऊपर किनारे की सिलाई लगा लेनी है। अब इस तरह से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे और पूरी गोलाई में छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे ताकि पलटने के बाद गले में फिनिशिंग आए। अब इस तरह से पलटने के बाद एक सिलाई लगा लेंगे, रफ सिलाई, इस तरह से एक पैर के फासले के साथ। तो इस तरह से जी देखें गला बन चुका है। अब हमने ये नेट का फैब्रिक लिया है और इसी गले के हिसाब से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे मैंने नेट को इस तरह से बिछा लिया है और गले को इस तरह से ऊपर की साइड से हम बराबर करके रखेंगे और इस तरह से बिल्कुल गले के साथ साथ इस तरह से निशान लगा लेंगे टेलर चौक की मदद से।
तो ये देखिए निशान जो है वो हमारे लग चुके हैं। अब हमने हाफ इंच जितना कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ते हुए इसकी कटिंग कर लेनी है। इस गले के बिल्कुल बराबर कट नहीं करना, हाफ इंच जितना कपड़ा छोड़ना है जो कि हमारा साइड से सिलाई में जाएगा। देखिए इस तरह से। उसके बाद अब हम गले को रखते हुए यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल बराबर साइज़ का हमारा ये गला कट हुआ है। अब हमने इस सेंटर वाले कपड़े को इस तरह से डबल फोल्ड करना है और नेट के ऊपर हम जो गला बनाएंगे उसका साइज़ हमने छोटा रखना है। तो यहाँ पे मैंने गले की चौड़ाई थ्री इंचज़ ली है और गले की लंबाई मैंने थ्री एंड हाफ इंचज़ पे ली है। अगर आप चौड़ाई ज़्यादा रखना चाहते हैं तो उससे थोड़ी ज़्यादा भी रख सकते हैं। अब इस तरह से हमने सिंपल सा छोटा सा राउंड गला इसके ऊपर बना लेना है। ये देखिए इस तरह से। अब सिंपल हम इसकी कटिंग कर लेंगे। उसके बाद अब हमने आगे से जो है वो वी शेप में इसको कट करना है। तो ऊपर की साइड से मैंने इसको थोड़ा सा चौड़ा रखा है और नीचे की साइड से बिल्कुल हमने इसको किनारी तक इस तरह से लेके आना है और इसकी सिंपल अब इस, इसी शेप में हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। ये देखिए इस तरह से। अब इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। उसके बाद अब हमने गले के लिए पाइपिंग को रेडी करना है। तो यहाँ पे आप रेडीमेड पाइपिंग भी कॉटन की यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये फैब्रिक लिया है जिसमें से मैं इस पाइपिंग को जो है वो तैयार करूँगी। तो सबसे पहले मैंने इस तरह से कपड़े को टेढ़ाई में फोल्ड करके अच्छे से आयरन कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए ये क्रीज बन गई है, यानी निशान बन गए हैं यहाँ पे। अब इसी की मदद से हम उसको पहले सीधा सा कट कर लेंगे। उसके बाद हमने डेढ़ इंच की चौड़ाई पे पूरी लंबाई में इस तरह से निशान लगा लेना है, यानी वन एंड हाफ इंच की चौड़ाई पे। अब इसको स्केल की मदद से सीधा कर लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। इस तरह से देखें हमने पट्टी को रेडी कर लिया है। अब दोनों साइड से हम इसको बराबर सेंटर की तरफ फोल्ड करेंगे इस तरह से। अच्छा, अगर आप सेम साइज़ की पाइपिंग बनाना चाहते हैं तो इस तरह से आप पिन को इसके ऊपर सेट कर लें। अभी मैं आपको जूम करके दिखा देती हूँ। ये देखें इस तरह से। और इस तरह से पाइपिंग को निकालते हुए जाएं और उसको आयरन करते हुए जाएं। इस तरह से आपकी पाइपिंग जो है वो बिल्कुल बराबर साइज़ की बनेगी। पाइपिंग रेडी करने के बाद अब हमने दोबारा से इसको डबल फोल्ड करना है इस तरह से और अच्छे से इसको आयरन कर लेना है।
इस तरह से। ये देखें यहाँ पे हमने इसको रेडी कर लिया है। उसके बाद अब हमने गले के आगे वाली साइड की तरफ जो हमने कट बनाए थे उसके ऊपर हम इस तरह से बीच में कपड़े को रखते हुए इसके ऊपर किनारी की सिलाई लगा लेंगे। अब पाइपिंग को हमने डबल फोल्ड इसलिए किया था ताकि हम आसानी से इसको इस तरह से स्टिच कर सकें। इस तरह की पाइपिंग को आप आराम से राउंड गले के ऊपर, स्लीव्स के ऊपर और दामन के ऊपर भी स्टिच कर सकते हैं। बहुत ही आसानी के साथ ये सिलाई हो जाती है। अब सेम इसी तरह से हमने दूसरे कट के ऊपर भी पाइपिंग को इसी तरह से स्टिच कर लेना है। तो देखिए जिस तरह से हमारी पाइपिंग लग चुकी है। अब सेम राउंड गले के ऊपर भी हमने इसी तरह से पाइपिंग को लगा लेना है। इसको ऊपर की साइड से हम इस तरह से किनारे से थोड़ा सा फोल्ड करेंगे। उसके बाद इस तरह से कपड़े को बीच में रखते हुए पाइपिंग के सेम उसी तरह से सिलाई लगा लेंगे। ये देखें इस तरह से। और ध्यान रहे आपने नेट के कपड़े को ज़्यादा खिंचाव नहीं देना, बिल्कुल हल्के हाथों से दोनों को इस तरह से रखते हुए आपने सिलाई करनी है। शुरू में आपने सिलाई को थोड़ा सा पक्का कर लेना है। अब इसी तरह से सिंपल सिलाई कर लेनी है और सेम इसी तरह से हम दूसरी साइड को भी रेडी कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने दोनों साइड पे पाइपिंग को अच्छे से स्टिच कर लिया है। अब हमने शर्ट की बैक साइड लेनी है और यहाँ पे मैं इस लेस का यूज़ कर रही हूँ जो कि मैं एक्स्ट्रा यूज़ कर रही हूँ। ये अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको सिंपल भी रख सकते हैं। जिसके लिए यहाँ पे मैंने इस फैब्रिक ग्लू का यूज़ किया है, यू एच यू ग्लू है ये। इसकी जगह आप कोई भी फैब्रिक ग्लू यूज़ कर सकते हैं। बैक साइड की तरफ मैं लेस को कुछ इस तरह से यहाँ पे सेट कर रही हूँ जिससे कि ये हाफ फ्रंट वाली साइड की तरफ नज़र आएगी और हाफ ये इस तरह से बैक साइड की तरफ दब जाएगी। ये ऑप्शनल है, अगर आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, इसकी जगह कोई भी लेस, नहीं तो आप इसको स्किप करके सिंपल नेट वाले गले के साथ भी स्टिच कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे देखिए मैंने इस लेस को अच्छे से ग्लू की मदद से चिपका लिया है। आप चाहें तो उसको सिलाई भी कर सकते हैं। अब फ्रंट वाली साइड की तरफ देखिए ये हाफ लेस जो है वो इस तरह से नज़र आएगी। इसकी जगह आप इस तरह की कोई दूसरी लेस यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। और अगर आप किसी ग्लू का यूज़ करना नहीं चाहते तो सिंपल आप इसके ऊपर एक रफ सिलाई भी लगा सकते हैं। उसके बाद ये हमने नेट का पीस लिया है जो कि हमने रेडी किया था। बिल्कुल सेंटर पे निशान लगाते हुए दोनों साइड की तरफ हमने इसको बराबर सेट कर लेना है।
ये देखें इस तरह से जो हमने हाफ इंच जितना कपड़ा छोड़ा था उसको हम अंदर की तरफ दबा लेंगे। बाकी इस तरह से इसको सेट करते हुए आप चाहें तो पिन के साथ सेट कर लें, नहीं तो थोड़े थोड़े से फासले के साथ इस तरह से ग्लू लगा लें ताकि ये नेट जो है वो अपनी जगह अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद जी अब मैं आपको ज़रा बैक साइड से दिखा देती हूँ। देखिए बैक साइड से इस तरह से हमारी नेट अच्छे से यहाँ पे फिक्स हो गई है। अब हमने फ्रंट वाली साइड की तरफ किनारे की इस तरह से एक सिलाई लगा लेनी है। अब एक ही सिलाई में जो है वो हमारी लेस भी स्टिच हो जाएगी और नेट का कपड़ा भी स्टिच हो जाएगा। अगर आप अलग-अलग सिलाई लगाएंगे तो गले में इतनी फिनिशिंग नहीं आएगी, तो अगर ग्लू का यूज़ करें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके बाद सेम इसी लेस को मैंने थोड़े से फासले के साथ इस तरह से पूरे राउंड गले के ऊपर स्टिच कर लेना है। उसके बाद गले के लिए मैंने ये डोरी बनाई है जिसके बारे में मैं बहुत सी वीडियोस में बता चुकी हूँ। एक वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में दे दूँगी, वहाँ से आप लोग चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे मैंने ये स्क्वायर पीस लिया है जिसकी लंबाई चौड़ाई मैंने थ्री एंड हाफ इंचज़ पे ली है। स्क्वायर पीस है ये, इसको हमने इस तरह से डबल फोल्ड करना है ट्रायंगल शेप में और इस तरह से डोरी को सेंटर की तरफ रखते हुए इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाते हुए दोनों किनारे से कपड़े को इस तरह से कट करेंगे और इसको इस तरह से सीधा कर लेंगे तो ये हमारी डोरी के आगे वाला डिज़ाइन इस तरह से रेडी हो जाएगा। सेम इसी तरह से दूसरी डोरी को भी हमने रेडी कर लेना है। अब इस तरह से गले के जो हमने ये पाइपिंग ऊपर वाली साइड की तरफ स्टिच की थी, इसके आगे वाली साइड ओपन है तो इसमें से हमने इसको इस तरह से गुजार लेना है। आप चाहें तो किनारी पर भी इसको रखते हुए सिंपल स्टिच कर सकते हैं, नहीं तो इसको इस तरह से गुजारते हुए ऊपर की साइड आप उसको सिलाई कर लें। अब हमने इसमें से इसको गुजार लेना है तो यहाँ पे मैंने सेफ्टी पिन की हेल्प से इसमें से इसको निकाल लेना है ऊपर की साइड से। ये देखें इस तरह से। इस तरह से हमने डोरी के ऊपर की साइड करते हुए यहाँ पे सेट करके किनारे की सिलाई लगा लेनी है। इसी तरह से दूसरी डोरी को दूसरी साइड में से गुजार लेंगे। तो इस तरह से Neck Design हमारा बनके तैयार है। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।